सही मुराका यानि सम्यक समाधी सही समाधी राइट मेडिटेशन ये छटा भाग है आठ अंगों का जो मार्ग है दुनिया का सबसे बड़ा मार्ग जिसमें कोई भी व्यक्ति निर्बान को निर्वान को सॉल्वेशन को प्रात कर सकता है मुक्त हो सकता है पापों से उसका जो आठ अंगों का मार्ग है यानि जो आठ कता है आठ की कता है या जो गरगर कता सुनाई जाती है या जो अश्टिमी की कताएं होती है आर दिन के उसमें जो छटा दिन होता है उसकी ये कहानी आती है सम्यक समाधी यानि राइट अब सम जो सब्द है इसके दो मिनी पाली में आते हैं और दोनों ही यहाँ जो अच्छी तरह से लागो होते हैं सम माने होता है बरावर और सम माने होता है शांत भी शांत चित्से यानि के बिलकुल कूल लैसे तो यहाँ जो सम्यक समादी का मतलब है वो है सही तरह से शान्त और बरावर आपने अधिगन करना है सरीर का सरीर में धारण करनी है शान्ती और सही तरह के से बरावर समान्ता समानता और शांती कैसे धारन करनी है ये बड़ा महत्पुन और बड़ा important है बहुत ही ज़्यादा कारण क्या है क्योंकि ये जो समाधी है समाधी जब तक आपकी सम्यक नहीं होगी आप पईया के प्रग्या के छेतर में जा नहीं सकते और जब तक प्रग्या के छेतर में जाएंगे नहीं तब तक आपका कल्यान होगा नहीं क्योंकि आठ अंग्लों का जो मार गए उसके सारे अंगों में आपने जाना है तो ये छटे अंग का मार गए है दरसल समाधी बहुत तरह की होती है क्योंकि एक चोर है एक टकैथ है एक रिस्वत लेने वाला है एक सराब बेशने वाला है एक सराब बनाने वाला है एक नसा बनाने वाला है एक देश को बेशने वाला है एक देश को बरबाद करने वाला है वो सब भी समाधी लिए वह उता है उनकी बड़ी समाधी होती है, बड़ा मेडिटेशन होता है, उनको अपने काम मेती समाधी होती है, तो लगाता लगे रहते हैं, कैसे सराव को घर घर में पहुचाएं, कैसे देश का पैसा लेके बहार बेजें, कैसे देश में रिसूर्ट खाएं, कैसे कमिशन खाएं, कैसे ल कर रहे हैं उनको भी नुकसान है उनके बच्चे भी इसमें आके मरेंगे ही मरेंगे और जिनके लिए ये हो रहा है उनके तो मरी रहे हैं वो तो मरते ही हैं यानि कि गलत समाधी दोनों ही लोगों को नुकसान देती है समाधी सिखाने वाले को भी और समाधी कराने वाले को भी और करने वाले को भी इसलिए बुद्ध ने अपने हर सब्द में सम्यक सब्द लगाया सम्यक का मतलब सही समाधी लेनी है क्योंकि चोर डाकू है वो लूटने के लिए देश को लूटने के लिए किसी के घर को लूटने के लिए, कोई फैक्टी लूटने के लिए, समाधी करते हैं, कोई एकाउंट से पैसा उड़ाने के लिए, कोई डिजिटल आज के समय में बड़े सारे एब बनाता है, किसी का पैसा लेने के लिए, कितनी बड़ी-बड़ी समाधी तपर्शा करते हैं, लोग नौकरी लेते हैं बड़ी बड़ी इसनी है कि हम रिस्वर्ट ले लेके अपने घर भरेंगे। लोग मेडिकल के अंदर दवाईयां बनाते हैं नकली ताकि वो अपना घर भरें। लोग सबजी में खाने में मिलावट कर रहे हैं। लोग जो आइटम है सामान हैं उतमे बड़ी समाधी लगा लगा हैं उंकर बजन कम कर रहे हैं की कीमता बढ़ा रहे हैं। कम तोल रहे हैं, कम दे रहे हैं। यह सब समाधी का حसा है मगर यह SMK है, खराब समाधी है। सुबह पांच बजे को अपने काम पर लगे और पूरे दिन लूटता रहे है उसकी समाधी गलत समाधी है साही समाधी वो होती है उसको भी फायदा हो और सामने वाले को भी फायदा हो देश को भी फायदा हो देश भी आगे पड़े तो यहां बग्वान गुद्र है सम्यक समाधी यानि जो right maintenance है उसके बारे में आपको पताया हुआ है समाधी लगाने का काम यानि मन को शांत करने का और मन को बरावर अच्छी तरह से शांत करने का समाधा में लाने का काम बड़ा मुश्किल है क्योंकि मन बड़ा चंचल है और मन बहुत तेश से भागता है खास्त और से वैसन में भागता है करसन में भागता है पाप में भागता है फीचर में भागेगा या भागेगा पास्ट में यानि जो बीत गया है उसमें भागेगा उसकी यादन लेके गुलमूर होता रहेगा या जो अभी आया नहीं है उसको खुआप बनाता रहेगा ये कार लोंगा, वो घर लोंगा, ये लोंगा, ये करूंगा, ऐसे करूंगा पर जेंट में नहीं रुखता, ये उसकी विश्यस्ता होती है इसी को समाधी से परजेंट में लेके आना है तो काम बहुत मुश्किल है क्योंगी बार बार भागेगा सराब दिखाई देगी, औरत दिखाई देगी, आदमी दिखाई देगा, लड़का दिखाई देगा कपले दिखाई देंगे, नोबाइल दिखाई देगा, पिच्चर दिखाई देगी, नाटक दिखाई देगी, जूटी मूटी जो खबरें आती है टीवी में उनमें मनुल उलजेगा इन सब चीजों से उलजेगा तो उससे निकलने के लिए भगवान बुदने एक रास्ता निकला, एक टूल दिया क्या टूल दिया उन्होंने कहा आप अपनी सांस को देखिए अपनी सांस को देखिए और सांस को बार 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 देखिए कैसी आ रही है कैसी जा रही है यह उन्होंने दिया दे तो कुछ और भी सकते थे मगर कोई और माध्यम नहीं दिया क्यों नहीं दिया जैसे वो कह सकते थे कि मुंबत्ती की लो देखिए दीपक देखिए या सामने कोई कोई सर्कल बनाकर को चिन बनाकर उसका बिंदू देखिए या पेड़ की डाली देखिए या कोई लाइट देखिए या कोई उंगली देखिए या पत्ती देखिए या या कोई चीज़ ऐसी कलपना कीजिए मन के अंदर, क्यों नहीं दिया, क्योंकि उन्होंने अपने एक्स्पिंसी ये देखा, कोई भी आलम मन, कोई भी मीडियम अगर हम ध्यान लगाने लिए देते हैं, जैसे मानलो हमने ध्यान लगाया एक किताब के ओपर कि भी किताब में ध्यान लगाया किसी एक्षप ध्यान लगाया और बस ध्यान लगाते हमने अपने को अच्छी तरह से उसके अंदर इस्थित कर लिया समाधी में हम लेगा अब हमको इस किताब के लावब कुछ नहीं दिखाई दिखाई देगा, या अगर हमने मालो जूते पर ध्यान लगाया, तो जूता ही दिखाई देगा, या अगर हमने ध्यान लगाया, रोटी पर रोटी पर रोटी ही दिखाई देगा, या अगर हमने ध्यान लगाया, किसी ऐ बगवान गुद्धिस वात को जानते थे कि अगर कोई मीडियम या अलम बन देते हैं तो वो ध्यान उस समय तो लगा देगा मगर बाद में फिर उसी पर ध्यान अटेगा आगे नहीं पड़ पाएगा जैसे ठीक ऐसे जैसे जो डॉक्टर होता है अगर वो टांके लगाता है किसी जखम में कोई कट जाए कहीं और टांके लगाने के बाद में दुबारा टांके काटे अब पेट के अंदर कोई आँथ है आँथ खराब हो गई है वहाँ वो टांके लगाए और टांके लगाने के बाद मैं बिजन बाद कहें अब तुम्हारी आथ पूरी तरह से ठीक हो गई आपकी जो इंस्टेंट टाइन है वो पूरी तरह से ठीक हो गई मैंने अंटरा साउंड करके देख लिया है बस एक काम करना है कि आप दुबारा पेट खोल के और वो जो टांके रहने लगाए हैं प्लास्टिक के उनको काटना है और फिर पेट काटेगा फिर वो जुड़ेगा कैसे तो ये ठीक ऐसी स्थिती हो गई कि चूहा रखा घर में कोई था और बिली रखी उसको भगाने के लिए तो बिली चूहे को खा गई और बिली आ गई बिली को भगाने के लिए कुटा रखा तो कुटा आ गया कुटा पशन करने लगा कुटे को हटाने के लिए शेर लेके आए तो शेर हो गया गर में वो पशन कर रहा है वो हमें खा जाएगा ऐसे ही अगर आलम मन कोई रखेंगे तो वो समाधी में आगे नहीं बढ़ने देगा आपको खा जाएगा तो भगवान बुद्ध ने इसका तोड़ निकाला जो उन्होंने सीखा था उन्होंने कहा अपनी सांस को ही देखना है सांस ही आपका अलम्मन है सांस चूकि हवा है और एक एहसास है एक फिलिंग है दिखाई देती नहीं है तो इसलिए ये आपको कम परिशान करेगी परिशान तो करती है क्योंकि जब डीप समाधी में जाते हैं घहली समाधी में जाते हैं तो हार्ट बीट भी ऐसे चलता है जैसे कोई इंजन चला हो कार का गुं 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 ऐसे चलता है और सांस भी ऐसे लगती है, जैसे तुफान चलना हो क्योंकि आप बहुत ज्यादा माइनूट बहुत ज्यादा बारीक आपका मन हो चुका है और आप बाल हिलने की प्रिकरियाबी समझ जाते हैं कि ये बाल हिला यहां से अगर धर्ती में ज़रा सा कमपन होता तो उसका भी पता चल जाता है कि कोई आ रहा है उसके आठ से धर्ती कमपत हुई तो सांस को धेरे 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 फिर बाद में बंद लगना सुरू जाता है और सांस इतना बारिक हो जाता है कि कही बार पता ही नी चलता कि सांस आ रहा भी है या नहीं आ रहा है और बहुत ज़्यादा डीप मेटी समच लजाएं तो सांस लगबग बंदी हो जाता है बंदा जीवित रहता है व्यक्ती जीवित भी रहता है यानि बहुत हलकी चीज़ ऐसा होता है कि जिसकी कोई आवाज नहीं आती और हार्ट बीट भी बहुत सुलो हो जाती है पता नहीं यानि प्रग्याब में प्रवियस नहीं जा सकता जो इसका next part है सम्यक संकल्प है उसमें नहीं जा सकता इसलिए समाधी बलकुल दड़ होनी चाहिए समाधी का अधिठान होता है अधिठान का मतलब अधिठान यानि निश्च होता है दड़ चाहें कुछ भी हो जाए समाधी को नहीं तोड़ेगा चाहें कुछ हो जाए तो ऐसा दड़ जो निश्चे है या जो अधिठान है उसको समाधी के अंदर किया जाता है और समाधी में हर हालत में किसी भी हो जाए समाधी के अंदर आपने टूल नहीं लेना है कोई भी क्योंकि आपने अगर मीडियम ऐसा ले ल लिया या आपके रोशन ले लिया चिंद ले लिया या चक्र बना लिया या बिंदू बना लिया फिर वो कि खतम नहीं होगा वो आपके मन मस्तिकस पूरी तरह से जम जाएगा रात को सपने में भी वही आएगा इसलिए सम्नक समाधि के लिए सांस का आलमन सबसे बहतिन और पाजबाया है और पाया है मैंने खुद किया हुआ है क्योंकि मैं विपस्टना मैं जाता हूँ देखता हूँ कि अगर कोई और अलम्मल लगाते हैं तो इसको उटाना मुस्किल होता है मगर सांस दीरे दीरे डिल्यूट हो जाती है ठीक ऐसे जैसे डॉक्टर आज के समय में ऐ उसको काटके बारिक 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 धागे बनाए जाते हैं और उन धागों से ऑपरेसंट करके सरीर के अंदर वो सिला जाता है जो पार्ट खराब होता है और जब उसको सिल देते हैं तो वो क्या होता है कि धीरे धीरे वो डिजॉल्व हो जाता है यानि कि जो चर्वी है ज सानस से जब हम समाधी तक जाते हैं तो बाद में उपशा नहीं करती, तो स्वयमी धीमे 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 हो गया, औल्मोस्ट खतम सी हो जाती है, यह सम्यक समाधी इसके बाद में जो आता है वो आता है सम्यक संकल धन्नेवादी, तीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर तीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल पर इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐस शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहु में लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने, धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा, आप धम को लाब देंगे, ये दोनों इंटरचिन है ये धम की प्राकरतिक नियम है, धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी, संगं सरेनं गच्छामी, तू थियं पी बुद्धं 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 सरेनं पी धम्ममं और सेंगर्चामु। पूसियं की सिंगर्चामू मैं औरतियं की तत्यां पी बुद्धं और सेंगर्चामु। कच्छाम। ततियं पी घुल्दंग सर्मं कच्छाम। ततियं पी धम्मंग सर्मं कच्छाम। कच्छाम। ततियं पी घुल्दंग सर्मं कच्छाम।